खबर जिले के पोहरी थाना क्षेत्र के भटनावर गांव से आ रही है, जहां एक महिला ने अपने ही पति पर उसके अश्लील फोटो वायरल करने की शिकायत दर्ज कराई है। इस मामले की शिकायत पर पीड़िता ने पुलिस थाना पोहरी में की, जहां पुलिस ने आरोपी पति के खिलाफ मामला दर्ज कर विवेचना में ले लिया है। जानकारी के अनुसार वटनावर निवासी एक महिला ने पोहरी थाने में शिकायत करते हुए बताया कि उसकी शादी 2016 में अगरा श्योपुर के युवक से हुई थी। बीते दो साल से दोनों में ये संबंध नहीं चल रहा था, जिसके चलते दोनों ने तलाक की अर्जी कोर्ट में लगा रखी है। महिला का आरोप है कि जब भी उसका पति तारीख पर आता तो वह अपनी पत्नी से कहता कि वह उसके साथ जाने को तैयार हो जाए, नहीं तो उसके पास उसके अश्लील फोटो है जिसे वह वायरल कर देगा, जिस पर महिला ने उसकी बात को नजरअंदाज कर दिया। बीते रोज पीड़िता का भाई अपना मोबाइल लेकर आया, जिसमें भाई ने उसे बताया कि उसके नाम से फर्जी ID बनाई है, जिस पर उसने अश्लील फोटो डाले हैं, जिसके चलते महिला ने तत्काल इस मामले में शिकायत पुलिस थाना पोहरी में की, जहां पुलिस ने महिला की शिकायत पर आरोपी पति के खिलाफ छेड़छाड़ सहित IT act के धाराओं में मामला दर्ज कर विवेचना में ले लिया है। पोहरी से धर्मेंद्र शर्मा की रिपोर्ट।